Hello dear friends, मैं सुमन और स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल Aapki saheli Suman में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं एग को स्पर्म से मिलने में कितना समय लगता है। अगर आप कंफर्म है कि आपने ओवुलेशन टाइम में रिलेशन बनाया है, आप कंसीव कर लेंगी तो कब आपको Pregnancy symptoms दिखेंगे। Pregnancy के लिए ट्राई कर रहे ज़्यादातर महिलाओं का ये सवाल होता है कि उनमें गर्भधारण का लक्षण महसूस होना कब शुरू होगा। तो अगर आप भी Pregnancy conceive करने की कोशिश कर रहे हैं और जानना चाहते हैं कि शुक्राणु को अंडे तक पहुंचने और रिलेशन बनाने के बाद फर्टिलाइजेशन होने में कितना टाइम लगता है और एग्जैक्टली कब आपको Pregnancy symptoms दिखने शुरू हो जाएंगे ताकि आप सावधानी रख सकें, तो यही सारी बातें आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं। चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो शुरू कर लेते हैं। वीडियो अगर आप लोगों को यूजफुल लग रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को बिना सब्सक्राइब किए मत जाइएगा।
सबसे पहले हम ये जानते हैं कि स्पर्म को एग से मिलने में कितना टाइम लगता है। तो अगर महिला का एग ओवरी से रिलीज होकर फैलोपियन ट्यूब में आ चुका है, महिलाओं के पास में दो ओवरीज होती हैं, जैसा कि आप पिक्चर में देख पा रहे हैं, इसमें दोनों तरफ दो ओवरीज हैं। यहाँ महिलाओं के अंडे स्टोर होते हैं, इसके ऊपर दोनों तरफ फैलोपियन ट्यूब होते हैं। प्रत्येक महीने बारी बारी से एक ओवरी से एक अंडा रिलीज होता है। यदि एक महीने एक अंडा आपकी राइट ओवरी से निकला है तो अगले महीने एक अंडा आपकी लेफ्ट ओवरी से निकलेगा। एक महीने में केवल एक ही अंडा निकलता है, जबकि पुरुषों के साथ ऐसा कुछ नहीं होता है। हर बार इजैकुलेशन के दौरान मिलियंस ऑफ स्पर्म होते हैं उनके पास, और वो जितनी बार रिलेशन बनाएंगे उतनी ही बार मिलियन ऑफ स्पर्म रिलीज होते हैं। लेकिन महिलाओं में सिर्फ हर बार एक महीने में एक ही एग एक ही ओवरी से रिलीज होता है। तो अगर आपका एग आपके सही समय आपके ओवुलेशन पीरियड में ओवरी से निकलकर फैलोपियन ट्यूब में आ गया है, उस टाइम पर अगर आपने सही समय पर रिलेशन बनाया है तो स्पर्म और एग का मिलन तुरंत हो जाता है, उसमें समय नहीं लगता है। क्योंकि स्पर्म जब महिला के शरीर में गिरता है तब स्पर्म कोशिकाएं सर्विक्स और यूट्रस के माध्यम से फैलोपियन ट्यूब में तैरती हैं। कुछ दाएं तरफ तैरती है, कुछ बाएं तरफ तैरती है और वहां अंडे की तलाश करती है। तो जो स्पर्म सबसे पहले एग तक पहुंच जाता है वो उसको फर्टिलाइज कर देता है। उसके बाद फिर और किसी स्पर्म की एंट्री एग के अंदर नहीं हो सकती है। जब स्पर्म एग को फर्टिलाइज करता है तो बहुत सारे डिविजन्स होते हैं उस एग में, काफ़ी सारे डिविजन्स होते हैं। एक एग दो सेल में डिवाइड होता है, दो से चार, चार से आठ, आठ से सोलह, सोलह से बत्तीस और बत्तीस से चौंसठ, ऐसे अनगिनत बहुत सारे सेल्स बनते हैं। उसके बाद वो एक छोटा सा जाइगोट बनता है और वह जाइगोट बन जाता है तो समझ लीजिए कि आप प्रेग्नेंट हो गई हैं। जब एग जाइगोट बन जाता है तो वो धीरे धीरे फैलोपियन ट्यूब से यूट्रस में आ जाता है और यूट्रस में आने के बाद वह यूट्रस की लाइनिंग में चिपक जाता है, जिसे एंडोमेट्रियम लाइनिंग कहते हैं। और फिर वो नाइन मंथ तक वहीं पर ग्रोथ करता है। धीरे धीरे बच्चा बनना शुरू हो जाता है, डेवलपमेंट होना शुरू हो जाता है। तो जब वो यूट्रस की लाइनिंग में जाके चिपकता है, इम्प्लांट होता है, तो वो होता है एक्चुअल में आपका इम्प्लांटेशन फेज। इससे पहले का जो प्रोसेस होता है वो होता है फैलोपियन ट्यूब में, जिसमें कि आपको कुछ पता नहीं चलता है। लेकिन जब यूट्रस में जाके वह इम्प्लांट होता है तब आपकी बॉडी में आपको बहुत सारे चेंजेस दिखाई देने शुरू हो जाएंगे।
ये चेंजेस आपको आपके पीरियड की डेट से पाँच से छः दिन पहले दिखने शुरू हो जाएंगे, जो अर्ली pregnancy symptoms के रूप में आपको दिखाई दे सकते हैं। क्या चेंजेस होते हैं तो आपको थोड़ी सी इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग हो सकती है, मॉर्निंग सिकनेस, चीज़ों से स्मेल आना, नोजिया, ब्रेस्ट में टेंडरनेस होना, फ्रीक्वेंट यूरिनेशन, पीरियड जैसी क्रैम्प्स होना, पेट के निचले हिस्से में ऐंठन होना, पैरों में भारीपन होना, थकान होना, कमर में दर्द होना, सिर दर्द होना और फिर पीरियड्स का मिस हो जाना। ये सारे लक्षण जो है जब एम्ब्रियो यूटेराइन वॉल से जुड़ जाता है यानी इम्प्लांट हो जाता है तो महिला के शरीर में बीटा एचसीजी हार्मोन का उत्पादन शुरू हो जाता है, तब ये सारे symptoms आपको दिखने शुरू हो जाते हैं। और फिर इसके साथ ही आपके पीरियड्स का मिस हो जाना। जब आपके पीरियड्स मिस हो जाते हैं तो ये सबसे बड़ा इंडिकेशन होता है कि आपका इम्प्लांटेशन है वो सक्सेसफुल हो चुका है। महिला प्रेग्नेंट है या नहीं यह पता लगाने के लिए घर पर ही आप प्रेगनेंसी टेस्ट कर सकते हैं। इसके लिए किट आती है जो पेशाब में एचसीजी हार्मोन की बढ़ोतरी को मापती है, जो इम्प्लांटेशन के लगभग सात से दस दिन बाद अभी आप ये प्रेगनेंसी टेस्ट है वो कर सकते हैं। प्रेगनेंसी टेस्ट आपको तभी सही से मालूम चलेगा जब एचसीजी हार्मोन प्रोडक्शन है वो शुरू हो जाएगा। यूट्रस में एम्ब्रियो के इम्प्लांट हो जाने के बाद में पर्याप्त मात्रा में एचसीजी हार्मोन बनने लगता है। सात से दस दिनों बाद ऐसा होता है। इस दौरान प्रेगनेंसी किट से प्रेगनेंसी टेस्ट आप कर सकते हैं। अगर फिर भी आपको किसी तरह की कोई शंका महसूस होती है तो आपको डॉक्टर से जांच जरूर करानी चाहिए। सो फ्रेंड्स, ये था मेरा आज का वीडियो। आशा करती हूँ मेरा आज का वीडियो आप लोगों के लिए यूजफुल रहेगा। सो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।